Sample question paper six चल रहा था, आज सी सेक्शन करेंगे। सी सेक्शन का पहली वाला जो क्वेश्चन है इसमें बोल रहा है the sum of first fourth eight and ninth ninth term of A P two nine two, find the sum of first fifteen term. तो यहाँ पर सम बोल दिया फर्स्ट टर्म का, first term plus fourth term A four plus eight term A eight plus nineteen term A nineteen. तो सम बोल दिया टू नाइन टू। तो find the sum of first, तो एस फिफ्टीन पूछा क्या होगा। तो यहाँ पर पहले लेट कर लेते हैं ए फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस डी, ये हम लोग लेट कर लेते हैं। तो ये वाला क्या हो जाएगा, ए ए वन मतलब पहले वाला ही टर्म, फिर ए फोर, ए फोर मतलब थ्री डी, थ्री डी कैसे आता है, माने A four equal to A plus N minus one D, तो एन यहाँ पर फोर है तो A plus four minus one equal to three आ जाएगा। तो ए प्लस थ्री डी मतलब जब भी फोर होता है यहाँ पर थ्री आएगा, मतलब एक कम आता है। तो यहाँ पर जैसे एट है तो सेवन डी आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर अलग से कर लीजिएगा, ए सेवन निकाल लीजिएगा, तो A plus seven A eight पूछा है तो A eight equal to A plus seven D आएगा, ठीक है। फिर ये वाला नाइनटीन है तो ये एट्टीन आ जाएगा, A plus eighteen D equal to two nine two. फिर यहाँ पर एक दो तीन चार, फोर ए आ गया प्लस ये दस हो गया, दस और ये twenty eight, twenty eight D आ गया, टू नाइन टू। यहाँ से एक तो फोर कॉमन ले लेंगे तो आ जाएगा, इधर हो गया सत्तर अठास, seven equal to two nine two, A plus seven D equal to four नीचे आ गया, तो इसको डिवाइडेड करते हैं, चार सत्ते अठास, तीन चार बारह, सत्ते अठास उनतीस, हाँ तीन चार बारह, तो A plus seven D equal to आ गया आपका सेवेंटी थ्री। तो हम लोगों को अभी ए फिफ्टीन निकालना है, S fifteen, sum of first fifteen term. तो ये क्या आता है, इसका फॉर्मूला एक बार लिख देते हैं पहले, यहाँ पर लिख देते हैं, यहाँ पर ही लिखे, यहाँ पर ही लिख देते हैं, S N equal to N by two, two A plus N minus one D, ये इसका फॉर्मूला है। तो एस एन क्या हो गया फिफ्टीन, तो fifteen by two, two into A रख दीजिए, और नहीं तो यहाँ से ये वाला कॉमन लेंगे तो आ जाएगा, ये वाला फिफ्टीन है तो two plus fifteen minus one D फिफ्टीन बाई टू, यहाँ से टू इधर हो जाएगा fourteen, two A fourteen D, तो टू कॉमन ले लेते हैं तो आ जाएगा ए प्लस सेवेंटीन डी, दो दो कट गया, फिफ्टीन इंटू ये वाला सेवेंटी थ्री है तो सेवेंटी थ्री यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देते हैं तो आ जाएगा कितना, सेवेंटी थ्री इंटू फिफ्टीन, पाँच तीन बजे पंद्रह, पैंतीस छत्तीस, इधर आ गया सेवेंटी थ्री, तो फाइनली फाइव नाइन और इधर टेन, तो ये आ जाएगा सम ऑफ फिफ्टीन टर्म का value one zero nine five, one zero nine five, ठीक है। अच्छा चलो नेक्स्ट ट्वेंटी सेवन में बोल रहा है if alpha beta are the zeros of the quadratic polynomial then find the polynomial whose zeros ये। तो ये पॉलिनोमियल जो दे दिया, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल जो दे दिया, इसका बोल दिया रूट्स अल्फा बीटा, तो फाइनली इसका सम क्या हो जाएगा, alpha plus beta equal to minus B by A. तो बी यहाँ पर क्या है, माइनस वन बाई इसके सामने भी वन, मतलब ये जो ए बी है, ए बी ए होता है एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, यहाँ पर एक वन है, बी है एक्स का कोफिशिएंट जो यहाँ पर वन है, और C equal to minus two constant, तो यहाँ पर माइनस वन बाई वन मतलब माइनस वन आ गया। और प्रोडक्ट क्या हो जाएगा, सी बाई ए, तो सी यहाँ पर माइनस टू है तो minus two by one equal to minus two, तो alpha plus beta equal to ये आ गया, alpha minus I alpha product alpha into beta equal to A आ गया। एक, दूसरा एक तो पॉलिनोमियल निकालना है क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल जिसका रूट्स बोल दिया, तो यहाँ पर रूट बोल दिया टू अल्फा प्लस वन एक ठो रूट, एक ठो two beta plus one root, तो इसका भी सम और प्रोडक्ट निकलता है। तो सम क्या हो जाएगा, sum equal to two alpha plus one plus two beta plus one, यहाँ से two alpha plus two beta plus one one add करने से दो आ जाएगा, तो यहाँ से टू कॉमन ले लिया, alpha plus beta plus one, तो alpha plus beta equal to क्या है, माइनस वन, तो यहाँ पर माइनस वन बैठाते हैं, माइनस वन प्लस वन, तो ये कट गया, ये जीरो आ गया, तो टोटली जीरो आ गया। और प्रोडक्ट निकलता है, प्रोडक्ट क्या हो जाएगा, टू अल्फा, नया जो रूट्स है उसका प्रोडक्ट और सम निकल रहा है, तो ये आ जाएगा four alpha beta plus two alpha plus two beta plus one, तो ये, ये वाला क्या है, four into alpha into beta equal to minus two, तो यहाँ माइनस टू बैठा दिया, प्लस यहाँ से दो कॉमन ले लेते हैं तो अल्फा प्लस बीटा आ जाएगा प्लस वन, ये माइनस एट हो गया, और अल्फ़ा प्लस बीटा क्या आ गया, माइनस वन, तो माइनस वन यहाँ बैठाते हैं, minus one, two into minus one plus one, minus eight minus two plus one minus nine आएगा। तो हम लोगों का नया जो पॉलिनोमियल होगा पी एक्स इक्वल टू क्या होता है, एक्स स्क्वायर माइनस सम, ये फॉर्मूला है सम ऑफ रूट्स या जीरोस बोलिए, x plus product, product of roots, तो ये पॉलिनोमियल होता है। तो एक्स स्क्वायर हो गया, तो सम क्या आया, सम इक्वल टू जीरो आया, तो minus zero into x plus product क्या आया, माइनस नाइन, तो माइनस नाइन आया। तो फाइनली आपके पास ये पॉलिनोमियल हो गया एक्स स्क्वायर, ये तो टोटल जीरो हो जाएगा, माइनस नाइन, ये आपका पॉलिनोमियल हो गया एक्स स्क्वायर माइनस नाइन, ठीक है। चलो नेक्स्ट, ये वाला ट्वेंटी एट में बोला है प्रूव दैट ये इरेशनल नंबर है। <clears throat> तो लेट ये equal to A by B या पी बाई क्यू लिख दीजिए, P by Q is, is a rational number. पहले इसको रैशनल नंबर लेट किया, या एज्यूम बोल देते हैं, एज्यूम लेट या एज्यूम बोलेगा तो ये वाला P by Q format, format में लिख लिया, और पी क्यू यहाँ पर को प्राइम है, is co prime, prime integer, integer और Q not equal to zero, ये लिखना पड़ेगा, ये इसका कंडीशन है, ठीक है। तो ये वाला हम लोग रैशनल नंबर पकड़ लिया, तो इसको बोथ साइड में स्क्वायर कर रहे हैं, तो ये रूट टू को इधर से स्क्वायर करेंगे और ये इधर से स्क्वायर बोथ साइड में किया, तो ये वाला वन बाई टू आ गया, ये वाला आ गया P square by Q square, तो क्यू स्क्वायर का इधर ले लेते हैं, तो Q square by two equal to P square, तो यहाँ पर क्यू स्क्वायर दो से डिविजिबल हो रहा है, तो Q square divisible, divisible, divisible by two, also Q divisible by two. तो क्यू अगर डिविजिबल बाई टू, तो क्यू को हम लोग कुछ दो से, माने दो से डिविजिबल हो रहा है, मतलब दो का कोई मल्टीप्लाई प्लाई पकड़ सकते हैं, तो क्यू इक्वल टू हो गया टू एन, तो टू एन बैठाने से टू एन क्यू के जगह बैठा दिया, टू हो गया, इधर पी स्क्वायर, ये हो जाएगा पी एन स्क्वायर और इधर टू, तो पी स्क्वायर हो गया, ये काट के दो हो गया, तो finally N square equal to P square by two. तो यहाँ पर पी भी माने पी स्क्वायर भी दो से डिवाइडेड हो रहा है, तो P square, divisible, divisible by B by दो, तो also P, also P divisible by two. तो आवर एज्यूम जो किया था जे ये वाला कोप्राइम नंबर है तो इसका कॉमन फैक्टर, कोप्राइम मतलब कोई कॉमन फैक्टर नहीं होगा, वन रहेगा और कुछ कॉमन फैक्टर नहीं रहेगा। लेकिन हम लोग देख रहे हैं ये दोनों से, दोनों ही दो से डिवाइडेड हो रहा है, मतलब दोनों ही ये जो एज्यूम किया था कोप्राइम ये नहीं है। तो हम लोग लास्ट में लिखेंगे our assumption, our assumption is wrong, one by root three, root two ही पकड़े थे, हाँ, our assumption is wrong, root two by is irrational number. ठीक है, चलो इसमें देखते हैं। The length breadth height of room are eight twenty five six metre seventy five centimetre and, अच्छा ये वाला तीन तो डायमेंशन दे दिया, लेंथ ब्रेथ हाइट दे दिया respectively. Find the length of longest rod that can measure the three dimension of the room exactly. अच्छा, यहाँ पर तीन मेजर दे दिया, माने मेजरमेंट दे दिया लेंथ ब्रेथ का, तो लेंथ दे दिया eight metre twenty five centimetre, तो टोटल इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं, तो ये इतना सेंटीमीटर हो गया। फिर ब्रेथ इक्वल टू दे दिया six metre seventy five centimetre, तो ये भी सिक्स सेवन फाइव सेंटीमीटर हो गया। और लेंथ ब्रेथ हाइट दे दिया कितना, four point four metre fifty centimetre, तो ये आ जाएगा फोर फाइव जीरो सेंटीमीटर। तो ये तीन जो डायमेंशन है इसको कोई कॉमन एक ठो माने रॉड चाहिए जहाँ जिससे हम लोग इसको मेजरमेंट कर सकते हैं। मतलब ये तीन कोई भी माने एक्स्ट्रा नहीं पड़ा रहेगा, माने ये, ये रॉड का कितना लेंथ होगा जिससे ये हम लोग इसको भी पूरा पूरा माप सकते हैं, कोई एक दो तीन सी एम एक्स्ट्रा नहीं पड़ा रहेगा। वही रॉड से इसको भी मापेंगे, कोई एक्स्ट्रा पड़ा नहीं रहेगा, पूरा ही हो जाएगा, ये भी सेम हो जाएगा। तो इसका मतलब है इसका कोई छोटा वैल्यू का रॉड चाहिए, ठीक है। तो छोटा जब होता है तो हम लोग एच सी एफ निकालते हैं, एच सी एफ, तो ये तीनों का एच सी एफ निकालेंगे।
एक संग भी निकल सकते हैं अलग अलग भी निकल सकते हैं तो अलग अलग कर देते हैं। फाइव से करते हैं तो आ जाएगा कितना? वन, इधर हो गया थ्री सिक्स फाइव, फिर फाइव से करते हैं आ जाएगा थ्री और इधर थ्री, फिर थ्री से ग्यारह। इसको फाइव से करते हैं तो आ जाएगा वन, फिर थ्री फाइव, फिर थ्री फाइव से करते हैं दो पैंतीस, तो थ्री नाइन थ्री। यहाँ पर फाइव से पाँच नौ पैंतालीस, थ्री से थर्टी, थ्री से टेन, टू से फाइव। तो फाइनली आपके पास आ गया eighty five, eighty eight two five equal to five का स्क्वायर इंटू थ्री इंटू, पहले एक बार थ्री लिखते हैं, छोटा सा ही करते हैं, थ्री इंटू फाइव का स्क्वायर इंटू ग्यारह, फिर six seven five equal to आ गया थ्री का क्यूब प्लस फाइव का स्क्वायर, और four five zero equal to आ गया दो इंटू थ्री का स्क्वायर फाइव का स्क्वायर। तो इसका एचसीएफ निकालना है, एचसीएफ, तो एचसीएफ क्या आ जाएगा, यहाँ पर थ्री है, यहाँ पर एक ठो है, यहाँ पर एक ठो है, तो थ्री मैक्सिमम आएगा, एक ठो है, और फाइव इधर दो, दो इधर दो, तो दो ठो फाइव आ गया। और ग्यारह तो इधर नहीं है, इधर भी नहीं है, दो दो है, इधर नहीं है, तो फाइनली आपके पास आ गया twenty five equal to seventy five. तो सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर का कोई रॉड होगा जिससे हम लोग इसको माने इसको मापने से कोई डिवी डिविजन माने ये सब डिविजिबल हो जाएगा, मतलब कोई एक्स्ट्रा कुछ नहीं पड़ा रहेगा। तो ये सेवेंटी फाइव का सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर का रॉड चाहिए, ठीक है। अच्छा चलो ट्वेंटी नाइन में देखते हैं। ट्वेंटी नाइन में बोल रहा है in the given figure from external point P, P external point से एक टेंजेंट आया हुआ है पी टी। अच्छा पी टी जो है ये टेंजेंट है, ठीक है, and a line segment P A B, P A B ये वाला एक तो लाइन सेगमेंट है, drawn to circle with centre, centre बोल दिया O, O N perpendicular on chord A B, O N एक तो परपेंडिकुलर है, मतलब ये 90 है, ठीक है। अच्छा एक एक करके प्रूफ दिया है, देखते हैं, ये अलग कर लेते हैं, ये छोटा छोटा कर लेते हैं थोड़ा सा।
अच्छा पहले वाला में बोल रहा है P A into P B, P A, P A वाला ये into P B, P B ये total equal to P N square P, P N square ये वाला minus A N square, A N square, A N square ये वाला। तो कैसे निकलेगा? तो यहाँ पर जो पी ए दिया हुआ है, P A L H S ले लेता है, P A into P B, P B, P B, तो ए एन जो है ये वाला है A N, P N equal to ये वाला है, तो इसको हम लोग ये माइनस ये लिख सकते हैं। क्या बोला हम लोग, ये जो पी एन है इसके थ्रू हम लोग को माने पी एन और ए एन के थ्रू निकालना है। तो पी इसको माने ये जो है ये पी ए है, तो इसको ये टोटल माइनस ये लिखने से ये वाला आ जाएगा, तो वही लिख रहे हैं। तो P A equal to P N minus N A या ए एन लिखिए, यहाँ पर ए एन है इसीलिए ए एन। और दूसरा जो पी बी है, पी बी पूरा है, तो पूरा को भी हम लोग यही पैटर्न में लिखना चाहते हैं, तो ये वाला प्लस ये वाला लिख सकते हैं, तो ये वाला पूरा आ जाएगा, ठीक है। तो P N plus N B, यहाँ जो एन बी है यहाँ पर बोला ये सेंटर से ये जो कॉर्ड है इसके ऊपर ये परपेंडिकुलर है, तो इसके चलते ये वाला और ये वाला लेंथ इक्वल होता है। तो यहाँ लिख दीजिए एक बार O N perpendicular to A B, ठीक है। तो ए बी ये कॉर्ड है, ए बी कॉर्ड है, तो ये परपेंडिकुलर होने से ये बाइसेक्ट होता है, माने ये कॉर्ड जो है वो बाइसेक्ट होता है। तो N B is equal to हम लोग एन ए लिख सकते हैं, ठीक है, ए एन लिखिए, ए एन लिख सकते हैं, ठीक है, ये लिख सकते हैं। तो यहाँ से बी एन के जगह इसके जगह ये ये सेम है, तो हम लोग ये लिख सकते हैं इसके जगह। तो P N minus A N ये वाला जितना है वो सेम है, फिर पी एन माइनस प्लस इसके जगह ये वाला लिख रहे हैं, तो ए एन लिख दिया। तो फाइनली देखिए A minus B A plus B, तो हम लोग फॉर्मूला यूज कर सकते हैं पी एन इसका whole square minus A N इसका होल स्क्वायर। तो यही वाला हम लोगों को प्रूव करना था, P N square minus A N square equal to R H S हो गया, ये प्रूव्ड हो गया, ठीक है। अच्छा दूसरा में देखते हैं, ये भी थोड़ा सा गैप बढ़ा लेते हैं।
ये थोड़ा सा कॉपी कर लेते हैं, ठीक रहेगा सामने। अच्छा, यहाँ पर बोल रहा है पी एन, तो पी एन हो गया P N square, P, P N इसका स्क्वायर माइनस ए एन का स्क्वायर, ए एन, ए एन मतलब इसका square equal to O P square, O P square minus O T square. तो ये वाला ही हम लोगों को यहाँ पर दिया हुआ है, ये और ये सेम है, ठीक है। तो यहाँ पर जो पी एन है, ये जो पी एन है, एल एच एस लिख लेते हैं, L H S P N square minus A N square. P N को, पी एन को ये वाला माइनस ये वाला लिख रहे हैं, माने ये राइट एंगल ट्रायंगल है, ये टोटल राइट एंगल पाइथागोरस से हम लोग ये स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर लिख सकते हैं। तो ओ पी स्क्वायर माने हमको ये वाला देख के करना है, क्या करना है, तो O P square minus O N square और ये वाला जैसे है माइनस ए एन स्क्वायर। तो ओ पी ये वाला आ गया हम लोगों के पास। अभी ये ओ टी निकालना है, तो ओ टी कौन सी वाला हो गया, ये वाला। तो हम लोगों के पास क्या है अभी, अभी है ओ एन ये वाला और ए एन ये वाला। तो ये एक तो ट्रायंगल है, ये और ये स्क्वायर इक्वल टू ये लिख सकते हैं। तो यहाँ पर प्लस करके लिखते हैं, ये ब्रैकेट ले लिया, O N square plus A N square. तो ये फाइनली पाइथागोरस से क्या आ जाएगा, ये वाला इक्वल टू स्क्वायर, इसका स्क्वायर प्लस इसका square equal to hypotenuse square. तो इस, ये इक्वल टू हम लोग लिख सकते हैं ओ ए इसका स्क्वायर, ये वाला। और यहाँ पर ओ टी चाहिए, ये वाला चाहिए। तो ये और ये तो सेम ही है क्योंकि दोनों ही रेडियस है, क्योंकि यहाँ पर लिख सकते हैं, पहले लिख लीजिए O A equal to O T, दोनों ही रेडियस है। तो फाइनली ओ ए के जगह हम लोग लिख सकते हैं ओ टी। तो यही वाला प्रूव करना था। तो ये equal to R H S equal to proved, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट लास्ट में बोला है P A into P B equal to P T.
P A into P B, अच्छा यहाँ पर P A into P B था, ये वाला इक्वल टू पी टी पूछा है, पी टी, तो पी टी क्या हो गया, पी टी ये वाला, ठीक है। और यहाँ पर आया हुआ है ओ पी स्क्वायर और ओ टी स्क्वायर, अच्छा ठीक है, यहाँ से ही कर सकते हैं। देखिए पी ए इक्वल टू क्या है, माने यही हम लोगों को एल एच एस प्रूव करना था, एल एच एस, तो यहाँ पर एक बार वन दे दीजिए, ये वाला वन और ये टू दे देते हैं, तो P A into P B equal to P A into P B equal to ये वाला निकला था, ये जब P A into P B equal to ये वाला निकला था, तो पहले वाला जो इक्वेशन है इससे हम लोग इसके जगह ये वाला लिख सकते हैं, P N square minus A N square from one, from one number equation. फिर इसके जगह हम लोग ये लिख सकते हैं, क्योंकि ये वाला भी तो ये और ये सेम है, तो ये भी लिख सकते हैं, तो फिर से ये वाला इक्वेशन चेंज करके ये वाला लिख दिया फ्रॉम टू इक्वेशन, ठीक है। अच्छा अभी देखिए ये वाला जो ट्रायंगल है ओ टी पी, ये वाला राइट एंगल ट्रायंगल 90 डिग्री यहाँ पर है, तो इसके चलते हम लोग ई स्क्वायर ई इसका स्क्वायर इक्वल टू ई इसका स्क्वायर बोल स-, बोल सकते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है क्या है, ओ पी, ये हाइपोटेनियस स्क्वायर दिया है, minus O T square, O T square, तो हाइपोटेनियस स्क्वायर माइनस ये वाला इक्वल टू हम लोग ये लिख सकते हैं। तो यहाँ से लिख सकेंगे T P square, P T square लिख दीजिए, P T square, P T square from, from triangle P T O, right angle triangle, angle triangle, ठीक है। तो पाइथागोरस से हम लोग ये वाला प्रूव कर दिया, आर एच एस प्रूव्ड, ठीक है। तो ये वाला बढ़िया क्वेश्चन था, ये फिर से देख लीजिएगा ठीक करके, ठीक है। चलो थर्टी में देखते हैं। बोला three chair and two table cost इतना, five chair and three table cost इतना, find the cost of seven chair and three tables. तो चेयर टेबल का, अ, कॉस्ट हम लोग पकड़ लेते हैं, तो चेयर इक्वल टू लिख लेते हैं, chairs equal to X rupees X per chair, ठीक है, पर चेयर।
ये पार निकला है चेयर है, मैंने एक चेयर का कॉस्ट यह है, और नहीं तो यहाँ पर ही लिख दीजिए चेयर कॉस्ट इक्वल टू लिख दीजिए, चेयर कॉस्ट इक्वल टू इतना, और table table cost equal to rupees Y. तो पहले जो कंडीशन है अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन, जो पहले कंडीशन दिया हुआ है क्या बोला, थ्री चेयर, तो थ्री एक्स प्लस तीन चेयर का कॉस्ट हो जाएगा थ्री इंटू एक्स, और टू टेबल का हो जाएगा two into Y equal to दे दिया वन फाइव एट। और दूसरा जो कंडीशन दिया हुआ है उसमें दिया है फाइव चेयर, तो five x plus three table, three table equal to दे दिया टू एट फाइव ज़ीरो। तो ये दोनों से हम लोग एक्स वाई निकल लेते हैं। तो एलिमिनेशन करते हैं, तो इसको मल्टीप्लाई करते हैं, ये एक नंबर इक्वेशन को मल्टीप्लाई थ्री से करते हैं, वाई को निकल पहले काटेंगे तो ये वाला आ जाएगा, ये दो नंबर इक्वेशन जो है इसको दो से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो थ्री से करने से nine x plus six y equal to three से तीन पंद्रह, तीन छः, तीन से चौबीस पच्चीस, तीन चार पाँच, तो ये आ जाएगा। फिर दो से करेंगे तो टेन आ जाएगा इधर, plus six y equal to दो से करने से ये ज़ीरो ज़ीरो हो गया, आठ दुगने सोलह सत्रह, फिर वन चार पाँच, तो माइनस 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 ये कट जाएगा, ये माइनस एक्स आ गया, और इधर आ जाएगा, इधर उल्टा करने से ये पहले रहेगा तो ये फिफ्टी आ गया, फिर ये छः हो जाएगा वन, तो ये माइनस आया, तो एक्स का वैल्यू आ जाएगा कितना, इतना कम आ रहा है क्या, कुछ गलत हो गया क्या, दो से करने से या तीन से तीन अठारह चौवानवे, ठीक ही तो है, ये ज़ीरो ऐसे फाइव सिक्स हो गया तो सेवन वन आ गया, फाइव मिनट तो इतना कम आ रहा है, तो एक्स इक्वल टू आ गया वन फाइव ज़ीरो, ठीक है। तो टेबल का वैल्यू क्या आ जाएगा, कोई भी क्वेश्चन में बैठाते हैं three x plus two y equal to ये वाला, तो यहाँ पर एक्स का वैल्यू बैठाते हैं थ्री इंटू डेढ़ सौ plus two y equal to ये, तो फाइनली आपका टू वाई इक्वल टू आ गया साढ़े चार सौ इधर चला जाएगा, तो माइनस करने से जीरो और इधर फोर वन टू वाई, तो वाई इक्वल टू आ जाएगा चार चौदह सौ बाई टू इक्वल टू सात सौ, तो टेबल का वैल्यू आ गया सात सौ, चेयर का वैल्यू आया डेढ़ सौ और इसका चार सौ सात सौ। तो हम लोगों के लास्ट कंडीशन में find the cost of seven chair और थ्री टेबल, तो सेवन चेयर सेवन चेयर थ्री टेबल, तो ये कंडीशन आ जाएगा। तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, सेवन इंटू डेढ़ सौ plus three into seven hundred, तो आ गया कितना, ये सात पाँच सात पैंतीस, तीन सात दस, और इधर आ जाएगा तीन सात इक्कीस, तो फिफ्टी, और इधर हो गया वन, इधर हो गया थ्री, तो ये इतना रुपया लगना है। देख लेते हैं एक बार, थ्री वन फाइव जीरो, ठीक है, ठीक है। अच्छा चलो next, the sum of two digit number and the number obtained by reversing the digit is 66. If the digit of number difference by 2, find the number, how many such number are there. ठीक है, तो सम ऑफ टू डिजिट, तो टू डिजिट का जो नंबर है वो वाला क्या आ जाएगा, टेन वाई। ये हम लोग टू डिजिट का नंबर पकड़ लेते हैं, लेट टू डिजिट नंबर ये है। अभी बोल रहे हैं sum of two digit number, इसका sum and the number obtain by reversing digit, तो इसको अगर रिवर्सिंग करेंगे मतलब ये उल्टा करेंगे तो y इधर चला जाएगा, x इधर चला जाएगा, तो y प्लस टेन एक्स ये इसका रिवर्सिंग डिजिट हो गया। तो इन दोनों को ऐड करने से बोल रहा है ये वाला 66 आएगा अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन में, तो कंडीशन जो दिया है तो दोनों को ऐड करते हैं, 66 आएगा, तो इधर आ जाएगा ग्यारह एक्स प्लस ग्यारह y equal to sixty six, तो ग्यारह कॉमन ले लेंगे तो x plus y equal to आ जाएगा sixty six by sixty six, तो ग्यारह equal to x plus y equal to sixty six by ग्यारह इक्वल टू सिक्स आ जाएगा। तो फाइनली एक तो कंडीशन आ गया या एक तो इक्वेशन आ गया one, x plus y equal to six. दूसरा कंडीशन में बोला है if the digit of number, the digit of number, number का डिजिट जो है डिफरेंस टू, मतलब x minus y equal to बोल दिया टू, ठीक है, दोनों नंबर का डिजिट का डिवाइडेड, ठीक है। सॉरी हैंग हो गया, हैंग हो गया, फिर से चलो करते हैं। अच्छा हैंग हो गया था, तो ये वाला दो ठो इक्वेशन, दो नंबर इक्वेशन ये है, तो दोनों को एलिमिनेशन करते हैं तो नंबर निकल जाएगा x plus y is equal to six और x minus y equal to आ गया था दो, तो ये कट जाएगा, two x equal to eight आ गया, तो एक्स इक्वल टू आ जाएगा eight by two equal to four, x का वैल्यू आ गया फोर। और इस इक्वेशन में अगर बैठाते हैं x plus y equal to six, तो यहाँ पर एक्स बैठाएंगे तो ये आ जाएगा सिक्स, तो y equal to six minus four, तो फाइनली वाई इक्वल टू आ गया टू। तो एक्स का वैल्यू आ गया टू, वाई का वैल्यू आ गया, एक्स का वैल्यू फोर और वाई का वैल्यू टू। तो हम लोगों को बोला था how many such number are there, तो हम लोग इसको दो नंबर कर सकते हैं, माने इसका जो रेसिप्रोकल है, रेसिप्रोकल मतलब ये रिवर्सिंग और ये दोनों नंबर है जो, तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, पहले जो नंबर है ये वाला जो नंबर है, ये जो नंबर है, फिर क्या लिखेंगे एक्स प्लस टेन वाई, तो एक्स हो गया फोर और टेन वाई मतलब टेन इंटू टू हो गया four plus twenty is equal to twenty four, ये भी लिख सकते हैं। और दूसरा जो नंबर है ये भी लिख सकते हैं टेन वाई माने टेन इंटू आपका आ गया two plus x equal to आ गया फोर। तो फाइनली, अच्छा ये कुछ गलत लिख ला, टेन वाई, टेन वाई मतलब टू वाई, नहीं ये, ये दूसरा जो कंडीशन था ये था, ये नहीं है, वाई प्लस टेन एक्स, तो वाई इक्वल टू हो गया कितना टू और ये इक्वल टू हो गया फोर, तो finally two plus forty is equal to forty two. तो ये दोनों नंबर ही हम लोग लिख सकते हैं जिसका कंडीशन है ये वाला, ठीक है। तो ये दो नंबर हम लोग लिख सकते हैं, देख लेते हैं ये ट्वेंटी फोर फोर्टी टू, ठीक है, ये दोनों ही हम लोग लिख सकते हैं क्योंकि दोनों का डिफरेंस ही टू है जो सेकंड कंडीशन दिया है, और दोनों का अगर ऐड करेंगे दोनों को तो ये सिक्सटी सिक्स आएगा, ये प्लस ये करे या ये प्लस ये करे, दोनों में ही सिक्सटी सिक्स आएगा, ठीक है। अच्छा थर्टी वन में बोल रहा है an army pilot is flying at an aeroplane at the altitude of 1800 metre, observe some suspicious activities of two ship which are, uh, sailing towards it in the same direction and immediately report, uh, it to the Navy chief. The angle of depression of the ship as observed from the aeroplane 60 and 30 respectively. Find the distance between two ship. अच्छा यहाँ पर बोल रहा है कोई आर्मी, अ, प्लेन जो है वो यहाँ पर फ्लाई कर रहा था, one eight zero, one eight double zero में फ्लाई कर रहा था, दो शिप को यहाँ से दिख, दिख रहा है, तो एक तो यहाँ पर, यहाँ पर, एक तो सिक्सटी हो गया एंगल में और एक तो थर्टी में।
तो डिप्रेशन डिप्रेशन एंगल कितना है, ये सिक्सटी बोल दिया, ये वाला सिक्सटी है, ये वाला थर्टी है, तो फाइनली ये सिक्सटी थर्टी आ जाएगा। डिप्रेशन एंगल इधर होता है, ठीक है। तो इसका ऑल आपका नीचे में ये दोनों एंगल कर लिया, तो इन दोनों का डिस्टेंस पूछा है, ये डिस्टेंस क्या होगा, तो पूरा पूरा एक बार निकाल लेते हैं। ये जो ट्रायंगल है सिक्सटी लेके जो ट्रायंगल है, ये टेन सिक्सटी निकाल लेते हैं, तो टेन सिक्सटी इक्वल टू क्या आ जाएगा, नाम दे देते हैं ए बी सी डी। तो tan sixty equal to A B by B C आ जाएगा। A B equal to one eight double zero और बी सी को निकालना है तो ये रहने दीजिए, और ये वाला सिक्सटी इक्वल टू क्या आ जाता है रूट थ्री, तो B C equal to finally आ गया, बी सी इक्वल टू आ गया, ये रूट थ्री नीचे आ गया। तो रेशनलाइज कर लेते हैं, रूट थ्री से बोथ साइड को मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो आ जाएगा एटीन रूट थ्री बाई इधर थ्री, थ्री से करेंगे तीन छः अठारह, तो सिक्स ये वाला ये डिस्टेंस हो जाएगा, बी सी का डिस्टेंस है सिक्स डबल ये वाला, ठीक है। तो अभी थर्टी लेके जो एंगल है उसका निकल रहे हैं, तो टेन थर्टी इक्वल टू क्या आ जाएगा, A B by B D, A B आ गया अठारह सौ, बी डी रहने दीजिए, ये वाला वन बाई रूट थ्री अठारह सौ बी डी, तो बी डी इक्वल टू क्या आ जाएगा अठारह सौ रूट थ्री। तो हम लोग को ये सी डी निकालना है, तो सी डी इक्वल टू क्या आएगा, सी डी इक्वल टू ये टोटल जो है B D minus B C, B D minus B C, तो बी डी ये वाला है अठारह सौ रूट थ्री और बी सी वाला ये वाला है माइनस सिक्स ये, तो बारह सौ रूट थ्री यूनिट क्या है देख लीजिए, इतना मीटर, तो ये मीटर इतना मीटर दोनों शिप का डिस्टेंस इतना मीटर आ जाएगा, ठीक है। तो देख लेते हैं बारह सौ रूट थ्री मीटर, ठीक है। अच्छा ये सेक्शन ख़त्म हो गया, दूसरा जितना जल्दी हो सके करेंगे। Okay thank you.